आज बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और चटपटा नाश्ता। इस नाश्ते को फ्रेंड्स आज हम एक कटोरी सूजी और उबले हुए आलू से बना के तैयार करेंगे। और ये नाश्ता फ्रेंड्स खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप इसे एक बार बनाएँगे तो इसे आप बार बार बनाकर खाएँगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। बहुत ही छोटी और सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, फटाफट से बन जाती है। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। ये सुपर टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो आप उसे मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा ग्राइंड कर लें। और अब हमने एक पैन लिया है और इस पैन में हम उसी कटोरी से नाप के डेढ़ कटोरी पानी डाल देंगे, क्योंकि हमारी एक कटोरी सूजी थी तो हमने डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और नमक को जो है हल्का सा जो है मिक्स कर लेंगे इस तरह से। नमक अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे सूजी। और गैस की फ्लेम जो है फ्रेंड्स हमने बिल्कुल लो रखी है। ये देखिए बस सूजी डालकर जो है हमें इसे मिक्स करते जाना है और इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये डो जैसी फोम में ना आ जाए। और गैस हमें बिल्कुल भी तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो इसमें जो है लम्स पड़ जाएँगे गुठली जैसी। तो हमें जो है बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पर ही इसको पकाना है। और ये देखिए फ्रेंड्स सूजी जो है हम बढ़िया से पका रहे हैं और इसी तरह से हमने जो है इसे डो जैसा बना के तैयार कर लिया है। और अब हम क्या करेंगे, गैस बंद कर देंगे और सूजी को जो है बाहर निकाल लेंगे और इसे जो है एक प्लेट पे थोड़ा सा घी डालकर इस सूजी को इस पर रख देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ये आपको थोड़ा सा हल्का हल्का सा गीला गीला लग रही होगी, लेकिन ये बाद में जो है सूजी सारा पानी पी जाएगी और ये एकदम टाइट हो जाएगी। नाश्ते के लिए अब हम आलू वाला मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए हमने तीन चार बॉयल किए हुए आलू ले लिए हैं और अब हमने गैस पर रख दिया है पैन। पैन में डाल देंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें थोड़ा सा जीरा डालकर भून लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी राई। राई को भी यहाँ पर हल्का हल्का चटकने देंगे। दोनों चीज़ें भुन जाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे बॉईल किए हुए आलू। आलूओं को अपने हाथों से मैश करके इस तरह से डाल देंगे। सारे आलू डालने के बाद जो है इसे लगातार चलाते हुए बढ़िया से हमें थोड़ी देर तक भूनना है इस तरह से, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च और आधा चम्मच जो है हम यहाँ पर धनिया पाउडर डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा इसमें जाएगा अमचूर पाउडर खटास के लिए। अगर आप चाहें तो यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। बस सारे मसाले डालकर इसे लगातार चलाते हुए आलू के साथ मिक्स करते जाना है और इसे भून लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इसे बढ़िया से भूनना है। और ये आप देख सकते हैं आलू वाला मसाला जो है हमारा बढ़िया से भुन चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। और अब हम करेंगे आगे की तैयारी। नाश्ते के लिए अब एक बढ़िया वाली स्लरी तैयार करेंगे। तो एक बड़े से बर्तन में तीन चार चम्मच मैदा ले लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च और अब इसमें जाएगा थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ें डालने के बाद जो है इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जो है हमें मिक्स करते जाना है और सारा पानी एक साथ ना डालें, नहीं तो मैदा में जो है गुठली जैसी बन जाएगी। तो फ्रेंड्स हमें जो है यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही इसे मिक्स करना है और इसे बढ़िया से हमें मिक्स करते जाना है और ना तो हमें इसे ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा टाइट रखना है और मीडियम स्लरी जो है हमें बना के तैयार करनी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, स्लरी जो है हमारी बनकर तैयार हो गई है। इधर हमने सूजी वाले डो को हल्का हल्का सा चिकना कर लिया है और इसमें से हमने रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा डो लेके इसकी एक लोई बना के तैयार की है। और अब इस लोई को जो है हम सूखे आटे में थोड़ा सा डिप कर लेंगे और इसे जो है चकले पे रख के रोटी की शेप में बेल लेंगे इस तरह से। यहाँ पर फ्रेंड्स हमने सूखा आटा इसलिए लगाया है जिससे कि ये रोटी चकले पे चिपके नहीं। और ये देखिए ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रही है। तो बस इसी तरह से हमें इसे रोटी की शेप देते हुए बढ़िया से बेल कर तैयार कर लेना है और हमें इसे रोटी की तरह पतला नहीं बेलना है, इसे जो है हमें थोड़ा सा मोटा रखना है। और अब हमें क्या करना है, इसके जो है ये साइडें जो है काट लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से, और इसे जो एक्स्ट्रा आटा है इसे हटा देंगे और इसी तरह से हम दूसरी साइड भी काट लेंगे। इसी तरह से चारों साइडें जो है काट के तैयार कर लेंगे। और अब हम इस सीट के बीचों बीच एक कट लगा देंगे और दूसरी साइड से भी इसके बीचों बीच एक कट लगा देंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स हमारी चार सीट बनकर ये तैयार हो गई हैं और ये आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं चिपक रही हैं। और अब हम क्या करेंगे, एक सीट उठा के अपने हाथ पे रख लेंगे और इस सीट के बीचों बीच जो है आलू वाली फिलिंग रख देंगे जितनी इसमें आ सकती है। सीट के दोनों कोने जो है इस तरह से उठा के फोल्ड कर देंगे और दूसरी साइड के कोने भी उठा के आपस में दोनों फोल्ड कर देंगे। चारों कोनों को अच्छे से फोल्ड करके इसकी जो साइडें खुली हुई हैं इन्हें अपने हाथों से इस तरह से बढ़िया से चिपका देंगे। और ये फ्रेंड्स आसानी से चिपक जाएगी, इसमें कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही ये खुलेगा ना ही ये फटेगा। और एक नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। और इसी तरह से हम आपको एक और बना के दिखाएंगे। सीट के बीचों बीच आलू वाली फिलिंग रख देंगे और इसके दोनों कोने जो हैं आमने सामने वाले इन्हें जो है फोल्ड कर देंगे, आपस में चिपका देंगे। और इसी तरह से दूसरी साइड के कोने भी आपस में चिपका देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से। और ये जो इसकी साइडें खुली हुई हैं इन्हें अपने हाथों से दबाते हुए इस तरह से बढ़िया से चिपका देंगे। और ये आप देख सकते हैं दूसरा नाश्ता भी हमारा बनके तैयार हो गया है। बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाते हैं। और इसी तरह से हम बाकी का सारा नाश्ता भी बना के तैयार करेंगे।
और मैंने जो है इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। और ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक कटोरी सूजी में हमारा कितना सारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। अब हम इस नाश्ते को फटाफट से फ्राई करेंगे। तो ये जो हमने स्लरी तैयार करके रखी थी, इसे जो है चम्मच से हल्का हल्का सा मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से। और ये जो हमारे नाश्ते का एक पैकेट है, इसे उठा के इसमें अच्छे से डिप करेंगे इस तरह से और गरम तेल में डालते जाएँगे। इधर तेल हमने पहले ही गरम करने के लिए रख दिया था, तेल हमारा बढ़िया से गर्म हो चुका है। और अब हम अपने नाश्ते को इसमें एक एक करके डालते जाएँगे जितने हमारे पैन में जगह है। और सारा नाश्ता डालने के बाद जो है फ्रेंड्स, हम एक साइड से इन्हें अच्छे से पकने देंगे। और जब ये एक साइड से पक जाएँगे तो हम जो है इन्हें चम्मच की सहायता से आराम आराम से पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से। और दूसरी साइड से पलट के भी ना इन्हें कुछ देर के लिए बढ़िया से पकने देंगे। नाश्ता फ्राई करने के लिए फ्रेंड्स, हमने जो है गैस की फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखी है और मीडियम फ्लेम पर ही नाश्ते को उलटते पुलटते हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। और ये आप देख सकते हैं नाश्ता हमारा बढ़िया से क्रिस्पी फ्राई हो चुका है और इसका कलर भी कितना बढ़िया आया है। और आपको देखने से ही पता लग रहा होगा कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो बस अब हम क्या करेंगे, इस नाश्ते को बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से हम अपना दूसरा बैच भी फ्राई करेंगे। गर्मा गर्म तेल में जो है नाश्ता डाल देंगे जितनी पैन में हमारे जगह है और एक साइड से बढ़िया से क्रिस्पी होने तक फ्राई होने देंगे। जब नाश्ता हमारा एक साइड से पक जाएगा तो हम जो है इन्हें आराम आराम से बिल्कुल पलट देंगे इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, दूसरी साइड से भी नाश्ते को पलट के क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये आप देख सकते हैं दूसरा बैच भी हमारा बढ़िया से फ्राई हो चुका है। तो बस इसी तरह से हम बाकी का सभी नाश्ता जो है फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है सभी नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो अब जो है हम इन्हें फटाफट से सर्व करेंगे। तो इतने में इस साइड नाश्ता बना रही थी तो उस साइड जो है मैंने चाय रख दी थी बनने के लिए। और आज जो है हम इन्हें चाय के साथ सर्व करेंगे। तो ये जो है मैंने गर्मा गर्म अदरक वाली चाय बना ली है। तो इस चाय के साथ जो है हम ये क्रिस्पी टेस्टी चटपटा नाश्ता जो है सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही छोटी सी और सिंपल सी रेसिपी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी जब आप इसे घर पर बनाएंगे। और मेहमान आने पे भी आप इसे बना सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी आप इन्हें बना के दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया वाली और सिंपल रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें।